तो दोस्तों, अगर आप PhonePe एप्लीकेशन यूज़ करते हो और PhonePe एप्लीकेशन के अंदर आपको जानना है कि UTR Number हम कहाँ से निकाल सकते हैं, तो ये video आप ही के लिए है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा video की ओर बढ़ते हैं। अब देखो, अगर आपको नहीं पता UTR Number क्या है, तो UTR Number एक Unique Transaction Reference आईडी होता है, जिसे आप ट्रांजैक्शन आईडी की तरह भी बोल सकते हो। अब PhonePe एप्लीकेशन के अंदर आपको UPI ट्रांजैक्शन आईडी एक मिलता है और UTR Number एक देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है बहुत सारे लोगों को। तो अगर आपको किसी भी जगह पे UTR Number सबमिट करना होगा तो ये steps आप फॉलो कर सकते हो। अब सबसे पहले तो फ़ोन में PhonePe एप्लीकेशन आपको ओपन कर लेना है। अब जैसे ही ऐप ओपन करते हो तो मल्टीपल चीज़ें आपको होम स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाती है। UPI ID आप आपका चेक कर सकते हो, ट्रांजैक्शन के कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं और भी कई सारे ऑप्शन हैं। अब सबसे पहले तो हमें यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर जाना होगा, जिसकी जो भी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री हमारी होती है जहाँ पे हम पेमेंट करते हैं, तो हर पेमेंट के अंदर हमें UTR Number देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे हिस्ट्री का ऑप्शन यहाँ पे देखने मिलता है, तो हिस्ट्री सिलेक्ट करेंगे और जिस भी ट्रांजैक्शन का UTR Number आपको निकालना है उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के अंदर आपको जाना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल ट्रांजैक्शन जो है देखने मिल जाता है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन ओपन करूँ तो इसके अंदर आपको दो चीज़ें देखने मिल जाएगी। एक है ट्रांजैक्शन आईडी, जैसे मैंने बताया था कि आपको दो आईडी मिलती है PhonePe के अंदर, तो ये रही ट्रांजैक्शन आईडी। तो ट्रांजैक्शन आईडी आपको कहीं पे सबमिट करना होगा तो वो आप कर सकते हो, लेकिन उसके नीचे आप देख सकते हो जो डेबिटेड फ्रॉम में बैंक हमें विजिबल हो जाता है, वहाँ पे आप देख सकते हो कि UTR Number भी विजिबल हो रहा है। तो अगर आपको PhonePe एप्लीकेशन में UTR Number निकालना होगा तो वो आप ट्रांजैक्शन के अंदर जाके यहाँ से निकाल सकते हो। अब ये नंबर आपको कॉपी करके कहीं पे सबमिट करना है तो यहाँ से आप कॉपी भी कर पाओगे। इस तरीके से UTR has been copied to your clipboard का ऑप्शन आ जाता है और फिर आपको पेस्ट करना होगा कहीं पे तो आप कर सकते हो। इसी सिमिलर तरीके से आप दूसरे ट्रांजैक्शन पे भी जा सकते हो और वहाँ पे भी आपको ट्रांजैक्शन आईडी और UTR Number जो है देखने मिल जाएगा। तो अगली बार से कंफ्यूज मत हो जाना, अगर आपको कोई ट्रांजैक्शन आईडी पूछता है या फिर UTR Number पूछता है PhonePe का, तो वो अब आपको पता है कि कैसे निकालना है। तो बस यही सिंपल तरीका है दोस्तों, जिसकी मदद से आप PhonePe एप्लीकेशन के अंदर UTR Number निकाल सकते हो। video अगर आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर देना। बाकी मिलता हूँ नेक्स्ट video में। धन्यवाद।